जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Career Point पर। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए SSC GD परीक्षा 2023 के एग्जाम के लिए बहुत ही बेहतरीन टेस्ट लेकर आए जीके जीएस का। दोस्तों ये हमारा टेस्ट आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त रहने वाला है, तो इस टेस्ट को आप लोग लास्ट तक लगाएंगे। प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लगाना। दोस्तों पीडीएफ के लिए आप लोग हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और साथ में आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है दोस्तों। और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। अगर आप पहली बार आए चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है। देखिए दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन, आसियान का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? आसियान का मुख्यालय कहाँ पर है? तो याद रखना Jakarta, option A right answer होगा, आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट है, रेड क्रॉस के स्थान संस्थापक किसे माना जाता है? रेड क्रॉस का स्थान संस्थापक किसे माना जाता है? तो याद रखना हेनरी डुनांट को रेड क्रॉस का स्थान संस्थापक माना जाता है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा हेनरी डुनांट, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो याद रखना Geneva Switzerland, option D right answer होगा, आप लोग याद रखना। नेक्स्ट है, अभी तक रेड क्रॉस को कितनी बार नोबेल शांति पुरस्कार मिल चुका है? अभी तक रेड क्रॉस को कितनी बार नोबेल शांति पुरस्कार मिल चुका है? तो याद रखना दोस्तों कितनी बार, तीन बार मिल चुका है। ऑप्शन सी आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, रेड क्रॉस दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? रेड क्रॉस दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो याद रखना आठ मई को, याद रखना आठ मई को हर वर्ष रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा आठ मई, आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट है, एमनेस्टी इंटरनेशनल की स्थापना कब हुई? एमनेस्टी इंटरनेशनल की स्थापना कब हुई? तो याद रखना 1961, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा उन्नीस सौ इकसठ में एमनेस्टी इंटरनेशनल की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट है, एमनेस्टी इंटरनेशनल को किस वर्ष नोबेल शांति पुरस्कार प्रदान किया गया? दोस्तों अगर आपने लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करेंगे, अपने दोस्तों को शेयर करेंगे, क्योंकि आपका लाइक शेयर ही हमें नेक्स्ट वीडियो के लिए मोटिवेशन देता है, तो लाइक शेयर जरूर कर देना। एमनेस्टी इंटरनेशनल को किस वर्ष नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया था? तो दोस्तों याद रखना 1977, ऑप्शन ए उन्नीस सौ सतहत्तर में एमनेस्टी इंटरनेशनल को नोबेल शांति पुरस्कार प्रदान किया गया। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्य कार्य क्या है? एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्य कार्य क्या है? तो याद रखना मानवाधिकार की सुरक्षा करना, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, मानवाधिकार की सुरक्षा करना एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्य कार्य है। नेक्स्ट देखिए, इंटरपोल क्या है? इंटरपोल क्या है? तो दोस्तों याद रखना अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा, याद रखना। नेक्स्ट है, डब्ल्यू एच ओ के अध्यक्ष बनने वाली प्रथम महिला कौन थी?
वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन विश्व स्वास्थ्य संगठन की अध्यक्ष बनने वाली प्रथम महिला कौन है? तो दोस्तों याद रखना कौन थी? Rajkumari Amrita Kaur. Option A right answer होगा। डब्ल्यू एच ओ की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला कौन थी? Rajkumari Amrita Kaur. Option A right answer होगा। नेक्स्ट है, गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना कहाँ की गई? गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना कहाँ की गई? तो याद रखना बेलग्रेड, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा बेलग्रेड, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, ब्रिक्स के में कुल कितने देश सम्मिलित हैं? ब्रिक्स में कुल कितने देश हैं? तो दोस्तों याद रखना पांच, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। ब्रिक्स में कुल कितने देश हैं? याद रखना पांच, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, डब्ल्यूटीओ की स्थापना किस वर्ष की? डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना किस वर्ष की गई? तो याद रखना, याद रखना उन्नीस सौ पचानवे, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। 1995 में डब्ल्यूटीओ की स्थापना की गई थी और डब्ल्यूटीओ का फुल फॉर्म हो जाएगा वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, याद रखना। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रहरी किसे कहा जाता है? अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रहरी किसे कहा जाता है? तो याद रखना डब्ल्यूटीओ को, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रहरी कहा जाता है, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, यूनेस्को की स्थापना किस वर्ष की गई? यूनेस्को की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो याद रखना 1946, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। 1946 में यूनेस्को की स्थापना की गई थी, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, एन ए एम नेम का प्रथम बैठक कहाँ पर हुई? नेम की प्रथम बैठक कहाँ पर हुई थी? तो याद रखना Belgrade, option A right answer होगा। Option A Belgrade right answer होगा, याद रखना। नेक्स्ट है, वर्तमान में सार्क देशों के संगठन सदस्यों की संख्या कितनी है? वर्तमान में सार्क देशों के संगठन सदस्यों की संख्या कितनी है? तो याद रखना आठ, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। ऑप्शन सी आठ राइट आंसर होगा, याद रखना। नेक्स्ट है, एपेक का मुख्यालय कहां पर स्थित है? एपेक का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो दोस्तों याद रखना Singapore, option D right answer होगा, आप लोग याद रखना। नेक्स्ट है, कमेंट करना ब्रिक्स की स्थापना किस वर्ष की गई? ब्रिक्स की स्थापना किस वर्ष की गई? तो याद रखना राइट आंसर होगा 2009 में, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा 2009 में ब्रिक्स की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहां पर स्थित है? एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो याद रखना London, option C right answer होगा। नेक्स्ट है, एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय मनीला किस देश में स्थित है? याद रखना दोस्तों एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहां पर है? मनीला में स्थित है। और ये किस देश में है? तो याद रखना ये है फिलीपींस देश में, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा फिलीपींस, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, सार्क का आठवां सदस्य देश कौन बना? सार्क का आठवां सदस्य देश कौन बना? तो याद रखना Afghanistan, option D right answer होगा। याद रखना सार्क का आठवां सदस्य देश कौन बना है? अफगानिस्तान, आप लोग याद रखेंगे, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, यूरोपीय संघ का अट्ठाईसवां देश कौन सा है? यूरोपीय संघ का अट्ठाईसवां देश कौन है? तो याद रखना Croatia, option C right answer होगा। यूरोपीय संघ का अट्ठाईसवां देश कौन है? Croatia, option C right answer होगा। नेक्स्ट है, ग्यारह देशों ने यूरो को अपनी आधिकारिक मुद्रा के रूप में किस वर्ष अपनाया? ग्यारह देशों ने यूरो को अपनी आधिकारिक मुद्रा के रूप में किस वर्ष अपनाया? तो याद रखना उन्नीस सौ पिचानवे, nineteen ninety five, option A, उन्नीस सौ पिचानवे में ग्यारह देशों ने यूरो को अपनी आधिकारिक मुद्रा के रूप में अपनाया था, आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट है, वर्तमान में यूरो कितने देशों की मुद्रा हो गई है? वर्तमान में यूरो कितने देशों की मुद्रा हो गई है? तो याद रखना 19, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा 19 देशों ने। अगला क्वेश्चन है, देखिएगा वेलिंगटन ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, लाइक शेयर करते रहेंगे और अपने दोस्तों को ज्यादा से ज्यादा सेशन को शेयर कर देना इसको। वेलिंगटन ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो याद रखना नौका दौड़, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा, आप लोग याद रखना। नेक्स्ट है, भारत आईसीसी का सदस्य देश किस वर्ष बना? भारत आईसीसी का सदस्य देश किस वर्ष बना? तो याद रखना 1926, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा 1996, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, बीसीसीआई की स्थापना किस वर्ष की गई? बीसीसीआई की स्थापना किस वर्ष की गई? तो याद रखना 1928, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। बीसीसीआई की स्थापना 1928 में की गई, आप लोग याद रखना। नेक्स्ट है, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? बीसीसीआई, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, कौन है? तो याद रखना आर ई ग्रांट गोविल, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के प्रथम अध्यक्ष कौन है? तो याद रखना R E Grant Colville, option D right answer होगा, याद रखना। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच का समय कितना निर्धारित है? अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच का समय कितने मिनट निर्धारित है? तो याद रखना 70 मिनट निर्धारित है, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा 70 मिनट, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, प्रथम विश्व कप फुटबॉल के विजेता देश है। प्रथम विश्व कप फुटबॉल के विजेता देश कौन है? तो याद रखना Uruguay, option B right answer होगा, आप लोग याद रखना। नेक्स्ट है, भारत का सबसे पुराना फुटबॉल क्लब कौन सा है? भारत का सबसे पुराना फुटबॉल क्लब कौन सा है? तो याद रखना Mohun Bagan, option A right answer होगा। याद रखना भारत का सबसे पुराना फुटबॉल क्लब कौन सा है? Mohun Bagan, option A right answer होगा, याद रखना। नेक्स्ट है, फीफा का मुख्यालय कहां पर स्थित है? फीफा का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो दोस्तों याद रखना Paris, option B right answer होगा, आप लोग याद रखना। नेक्स्ट है, फुटबॉल का ब्लैक पर्ल के नाम से किसे जाना जाता है? फुटबॉल का ब्लैक पर्ल के नाम से किसे जाना जाता है? तो याद रखना पेले को फुटबॉल का ब्लैक पर्ल कहा जाता है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा पेले, आप लोग याद रखना। नेक्स्ट है, भारत का सबसे पुराना फुटबॉल ट्रॉफी कौन सा है? भारत का सबसे पुराना फुटबॉल ट्रॉफी कौन सा है? तो दोस्तों याद रखना Durand cup, option B right answer होगा। Option B Durand cup right answer होगा, याद रखना। नेक्स्ट है, वेलिंगटन कप का संबंध किस खेल से है? वेलिंगटन कप का संबंध किस खेल से है? तो याद रखना घुड़दौड़, horse riding, option C right answer होगा, याद रखना। नेक्स्ट है, अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत कब की गई थी? तो याद रखना 1961, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। याद रखना अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत है उन्नीस सौ इकसठ, नाइनटीन सिक्सटी वन में की गई थी, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, एक दिवसीय मैच में दोहरा शतक लगाने वाला प्रथम खिलाड़ी कौन है? एक दिवसीय मैच में दोहरा शतक लगाने वाला प्रथम खिलाड़ी कौन है? तो याद रखना Sachin Tendulkar, option C right answer होगा सचिन तेंदुलकर, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, पंकज आडवाणी का संबंध किस खेल से है? पंकज आडवाणी का संबंध किस खेल से है? तो याद रखना राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी स्नूकर, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, कमेंट करना शतरंज बोर्ड में खानों की कुल संख्या कितनी होती है? शतरंज बोर्ड में खानों की कुल संख्या कितनी होती है? तो याद रखना 64, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच की समय सीमा कितना निर्धारित है? अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच का समय सीमा कितना निर्धारित है? तो याद रखना राइट आंसर होगा 90 minute, option D right answer होगा। नेक्स्ट है, प्रथम विश्व cup T twenty cricket match का आयोजन कहां पर किया गया? प्रथम विश्व cup T twenty cricket match का आयोजन कहां पर किया गया? तो याद रखना दक्षिण Africa, option C right answer होगा। नेक्स्ट है, एशेज टेस्ट श्रृंखला किन दो देशों के बीच खेली जाती है? एशेज टेस्ट श्रृंखला किन दो देशों के बीच खेली जाती है? तो याद रखना इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। याद रखना एशेज टेस्ट श्रृंखला इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया दो देशों के बीच में खेली जाती है, याद रखना। नेक्स्ट है, प्रथम आईपीएल टूर्नामेंट किस वर्ष खेला गया? पहली बार आईपीएल टूर्नामेंट किस वर्ष खेला गया? तो याद रखना 2008, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। याद रखना आई, पहली बार आईपीएल टूर्नामेंट 2008 में खेला गया था। नेक्स्ट है, भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो याद रखना hockey, option D right answer होगा। याद रखना भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? Hockey, option D right answer होगा। नेक्स्ट है, सोलह फीट हिट पद का संबंध किस खेल से? सोलह फीट हिट पद का संबंध किस खेल से है? तो याद रखना hockey, option B right answer होगा। नेक्स्ट है फॉर्मूला वन में भाग लेने वाले प्रथम भारतीय कौन है? फॉर्मूला वन रेसिंग में भाग लेने वाले प्रथम भारतीय कौन है? तो याद रखना Narain Karthikeyan, option C right answer होगा। Narain Karthikeyan, option C right answer होगा। नेक्स्ट है सॉल्ट लेक स्टेडियम कहां पर स्थित है? सॉल्ट लेक स्टेडियम कहां पर स्थित है? तो याद रखना Kolkata, option B right answer होगा। याद रखना कहां पर है? Kolkata, option B right answer होगा। नेक्स्ट है अर्जुन पुरस्कार को जीतने वाले खिलाड़ी को कितनी राशि दी जाती है? अर्जुन पुरस्कार को जीतने वाले खिलाड़ी को कितनी राशि पुरस्कार स्वरूप दी जाती है? तो याद रखना ऑप्शन बी सात दशमलव पांच lakh, seven point five lakh, option B right answer होगा। याद रखना अर्जुन पुरस्कार जीतने वाले को सात दशमलव पांच लाख की राशि पुरस्कार स्वरूप दी जाती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार सर्वप्रथम किसे प्रदान किया गया? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है सबसे पहले किसे प्रदान किया गया? तो याद रखना राइट आंसर होगा Vishwanath Anand, option D right answer होगा। और ये चेस प्लेयर हैं, याद रखिएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो आपकी कंप्लीट होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी थी तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों को शेयर कर देना, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।